अचानक से तनवेशकर का खड़ा हो गया, उसने देखा ये क्या हो गया है, वो बॉखला गया, वो चिलाया, लेकिन उसकी मदद को कोई नहीं आया, लेकिन फिर अचानक वहां से राकेशवर गुजर रहा था, उसने तनवेशवर का खड़ा हुआ देखा, और उसने बोला ए तनवेश्वर तेरी ये शक्तियां तेरी ये मायावी शक्तियां अब मेरे काबु में है इसलिए आज से तू मेरा चूसेगा और तब से रोज आज भी माना जाता है अगर छोटापुर में जाओ तो तनवेश्वर राकेश्वर का चूस रहा है ऐसी हलकी हलकी आवाजे सुनाई देंगी